Hello everyone, welcome to my channel. और आज का जो सेशन है यहाँ पर हम लोग बात करेंगे जो आपका CGL है, जो आपका CHSL है, जो आपका JE है, है ना, एसएससी के जो भी एग्जाम होते हैं उसमें हम लोग जीएस में कैसे मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं। तो आइए चलिए सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं और देखना चालू करते हैं हम लोग जो चीज़ें हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं बात करूँ दोस्तों, जो एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें ये आपको सिलेबस मिलेगा। अब अगर आपका एग्जाम, भले ही दोस्तों मैं बात करूँ CGL हो सकता है, ठीक है, आपका एग्जाम दोस्तों मैं बात करूँ JE हो सकता है, CHSL हो सकता है, सब में कॉमन सिलेबस देखने को मिलेगा, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो जो सबसे पहला अपन को टॉपिक मिलता है उसमें India and its neighbouring countries, है ना। बेसिकली हम लोग बात करें दोस्तों जो भी हमारे पड़ोसी देश है उनके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, है ना। ये मैंने आप लोग को जैसे बात करूँ भूटान हो गया, चाइना हो गया आपका, या फिर हम लोग बात करें पाकिस्तान हो गया आपका, श्रीलंका हो गया, इनसे क्वेश्चन आते हैं हमारे, तो उनको हमको यहाँ पे फोकस करना है। और ये मैंने आपको गाइस बहुत बार प्रैक्टिस जब क्वेश्चन कराए तो वहाँ पर मैंने आप लोग को बताया कि नेबरिंग कंट्री हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इन बात करें हमसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाएंगे हिस्ट्री से रिलेटेड, हमारे बात करें दोस्तों हिस्ट्री पूछा जाएगा, कल्चर पूछा जाएगा, है ना, ज्योग्राफी पूछा जाएगा। जो कल्चर है ना ये मैं आपको एंशिएंट हिस्ट्री में करा देता हूँ, मिडिवल में भी करा देता हूँ साथ में, तो आपको पता नहीं चलता पर आपके क्वेश्चन हो जाते हैं। यहाँ पर बात करेंगे इकोनॉमी के बारे में, यहाँ पे हम लोग दोस्तों बात करेंगे तो कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पूछा जाएगा। यहाँ पे हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी आपको दिख रही है। और जो साइंटिफिक रिसर्च है ये कुछ नहीं है, ये आपका बायोलॉजी है, केमिस्ट्री है और फिजिक्स है, इससे रिलेटेड आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो गाइस कॉमन सिलेबस रहता है। अब अगर मैं बात करूँ, अगर मैं इसको यहाँ पे डिवाइड करने की कोशिश करूँ तो देखो हम लोग इसको कुछ ऐसे देख लेते हैं। सपोज करो जो मेरे पास यहाँ पे सब्जेक्ट है, फॉर एग्जांपल मैं बात कर लेता हूँ हिस्ट्री, then हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं पॉलिटी, then बात कर लेते हैं ज्योग्राफी। तो देखो यहाँ पर आप ये नहीं है कि मैं कोई रॉकेट साइंस बता दूंगा, मैं यहाँ पे ये बता दूंगा कि किस तरीके से आप स्कोर कर सकते हो, क्योंकि भाई इसका कोई एक वो पैटर्न नहीं है कि भाई इस सब्जेक्ट से इतने क्वेश्चन आने ही हैं, है ना। लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो मैं बात यहाँ पे कर लूँगा। अब यहाँ पर दोस्तों मैं बात कर लेता हूँ साइंस। अब साइंस आपको बात करें तो फर्दर थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है, ये आपको पता है। Then current affair, then दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करेंगे स्टैटिक जीके। अब यहाँ पर एक तरफ मैं लिख देता हूँ आपका SSC JE exam, जिसमें आपको पता है गाइस कि यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन आएंगे फिफ्टी, ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। और दूसरी तरफ आपका मैं यहाँ पे बात करता हूँ CGL हो गया, आपका CHSL हो गया, इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन कितने आएंगे ट्वेंटी फाइव, ठीक, ये आप लोग को पता है। अब अगर दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करें, डिवाइड करें, तो देखो यहाँ पे बेस्ट तरीका क्या मैं आपको बताता हूँ। एक बार आपको थ्योरी करनी, ठीक है, और अगर आप थ्योरी नहीं कर पा रहे हो तो आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन सॉल्व करना है। और सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे सब्जेक्ट कौन कौन से हैं, देखो स्टैटिक जी के आजकल सबसे इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा एग्जाम में आएगा। करंट अफेयर दोस्तों आपको पढ़ना पड़ेगा। Then हम लोग यहाँ पे बात करेंगे हिस्ट्री इंपॉर्टेंट है, पॉलिटी इंपॉर्टेंट है, ज्योग्राफी इंपॉर्टेंट है। इकोनॉमी की दोस्तों हम लोग बात करेंगे तो इसकी वैल्यू लगातार घट रही है। और इसमें यहाँ पे मैं साइंस के लिए बात करने की कोशिश करूँगा तो देखो अगर आप CGL, CHSL या फिर ऐसा कोई भी एसएससी का एग्जाम जहाँ पे 25 क्वेश्चन आते हैं, तो यहाँ पर गाइस मैं आपको बताता हूँ कि आप साइंस छोड़ के चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है।
मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? क्योंकि यार नहीं आता। लेकिन अगर आप JE वाले हो तो आपको यहाँ पे करना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं बात करूँ, एक अंदाज़ा बात करता हूँ, तो जैसे हिस्ट्री है, यहाँ पर आपको नियर अबाउट मिल जाएगा फोर टू फाइव मार्क्स, या फिर मैं बात करूँ लगभग सेवन टू एट मार्क्स तक चला जाएगा मैक्सिमम, ठीक। पॉलिटी में भी दोस्तों लोग बात करें लगभग उतना ही। ज्योग्राफी में मैं गाइस आपको बात करूँगा तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। इकोनॉमी की वैल्यू लगातार डिक्रीज होती चली जा रही है। साइंस में बात करूँ, JE वालों को करना है, CGL CHSL वाले छोड़ सकते हैं। करंट अफेयर दोस्तों मैं बात करूँ, जो मैं कराता हूँ उतना कर लेना, आपका काम हो जाएगा। और स्टैटिक जीके भी मेरा। तो भाई देखो दिमाग मत लगाओ, यहाँ पे करना क्या मैं आपको बताता हूँ। देखो भाई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन निकालने हैं, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन किस कहाँ से निकालने हैं, तो देखो भाई आप 2017 से करो या फिर 2018 से करो, 2017 करोगे तो काफ़ी सही है। 2017 से लेकर के दोस्तों 2021 तक एसएससी के जितने भी एग्जाम हुए, चाहे आपका JE हो, चाहे आपका CHSL हो, चाहे आपका दोस्तों CGL हो, चाहे आपका एसएससी का स्टेनो हो, तो ये क्वेश्चन क्या होंगे पता है, ये रिपीट होंगे, ये क्वेश्चन रिपीट होंगे। और अब यहाँ पर क्या होगा, जो साइंस के क्वेश्चन लगातार आ रहे हैं ना, वो भी आप यहाँ पे कर जाओगे। तो आप मेरी बात को समझो, आपको दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, जो इतना पोर्शन आप देख रहे हो करंट अफेयर, तो देखो ये तो चेंज होगा, पर इसके अलावा इसमें आपको पूरा फोकस करना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। और याद रखो गाइस, जो नया क्वेश्चन आएगा ना वो सबसे छोड़ो, मतलब मैं बात करूँ किसी से नहीं बनेगा, ठीक है, उसको आप छोड़ो। आप कोशिश करो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अच्छा करने की और करंट अफेयर पे फोकस रखो। और सब्जेक्ट सबसे इंपॉर्टेंट कौन है मैंने आपको बता दिया, स्टैटिक जीके, ज्योग्राफी और ये पॉलिटी आप ले सकते हो। और साइंस आप बिल्कुल बाय गाइस मैं बताऊँ, CGL CHSL वाले छोड़ के चले जाओ, कोई नुकसान नहीं होने वाला, ठीक है। I think guys आप लोग को मेरी बात समझ में आ रही है। Previous year question plus current affair और सबसे इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके, ज्योग्राफी, इनको आप दो गाइस, ऐसा ही करके जाओ। और मैं ऐसा क्यों नहीं बनाऊँ करंट अफेयर इतना ही आएगा, भाई मैंने पेपर देखे हैं, कुछ कुछ सेट में आता ही नहीं करंट अफेयर। CGL की बात कर रहा हूँ मैं ना, उसमें स्टैटिक जी की ज़्यादा दे देता है। आप मेरी बात को समझना, यही करो आप लोग, ठीक है गाइस। और इसमें क्योंकि ऐसा नहीं है जैसे कि मैंने पीटी का बताया तो उसमें मैंने क्यों बता दिया, क्योंकि भाई उसमें डिवीज़न इतना अच्छा दिया हुआ है सिलेबस में। CGL का जो सिलेबस है या फिर JE का जो सिलेबस है भाई उसमें ये लिख करके दे देता है, है ना। तो हम लोग को इस तरीके से इसकी प्रिपरेशन करनी चाहिए, ये मेरा आपको सजेशन है। और मैं कोशिश कर रहा हूँ गाइस कि एक पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दूँ, बट यार उसके लिए मैं आपको ये बोलूँगा कि दोस्तों अगर आप लोग थोड़ा सा सेशन को शेयर करो, उसके बाद मैं ये सब चीज़ें चालू करता हूँ। तो thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।